नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है ऑप्टीजर्स पे। तो यहाँ पर CUET MA economics entrance examination से रिलेटेड हम लोग कुछ इंपॉर्टेंट MCqs को कवर करेंगे जो कि आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा और साथ साथ हम उसमें डिटेल डिस्कशन भी करेंगे। अगर आप हमारे बैच को ज्वाइन करना चाहते हैं for CUET MA economics entrance exam तो आप ज्वाइन कर सकते हैं, दिए गए नंबर पर आप कॉन्टैक्ट कर लीजिएगा, ठीक है। और याद रखिएगा कि इस क्रैश कोर्स में बेसिकली हम यहाँ पर आपको लाइव लेक्चर, रिकॉर्डेड लेक्चर, साथ साथ आपको स्टडी मटेरियल है, नोट्स भी मिलेंगे, डाउट सेशन भी आपका होगा, प्रैक्टिस जो है सीरीज़ भी आपके लिए चलाई जाएगी, साथ साथ आपको जैसे एग्ज़ाम होता है वैसे ही टेन टेस्ट सीरीज़ आपको दी जाएगी और हमारा स्पेशल जो है गाइडेंस आपको मिलेगा और लास्ट में जो है मैराथन सेशन भी कराया जाएगा। तो ये जो है इंपॉर्टेंट जो है आपको चीज़ें मिलेंगी, पर्क्स मिलेंगी और बहुत मिनिमम प्राइस है जो कि आपका two thousand four hundred ninety nine rupees है। और हो सकता है कि आप जब ऐप के थ्रू करें तो हो सकता है आपको ऑफ़र भी मिल जाए, ठीक है। तो जल्द से जल्द हमारे बैच को, टॉपर्स बैच को ज्वाइन करिएगा। चलिए नेक्स्ट जो है स्टार्ट करेंगे हम क्वेश्चन से। आप हमारे इस टेलीग्राम ग्रुप को भी ज्वाइन कर सकते हैं जो कि CUET MA economics discussion group है। यहाँ पर बेसिकली हम आपको कंटेंट पीडीएफ जो है आपके एग्ज़ाम से रिलेटेड प्रोवाइड करते हैं आपके economics एग्ज़ाम के लिए, और भी जो चीज़ें हमारे पास होती हैं हम आपको यहाँ पर लगातार शेयर करते रहते हैं आपके एंट्रेंस एग्ज़ाम के रिगार्डिंग। उसका लिंक मैं जो है आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूँगी। क्लियर? चलिए स्टार्ट करेंगे। तो यहाँ पर हमारा पहला प्रश्न है, national income is the, national income क्या होता है? तो क्या इसको हम लोग net national product at market price कहते हैं, या फिर net national product at factor price कहते हैं, या फिर आपका net domestic product at market price कहते हैं, या फिर आपका net domestic product at factor cost जो है कहते हैं। तो याद रखिएगा कि जो नेशनल इनकम होता है वो बेसिकली उसको हम net national product at factor cost भी कहते हैं। अब हम बात करेंगे कि नेशनल इनकम क्या होता है, जो फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज की आपकी इकॉनमी में, मतलब आपके इकोनॉमिक टेरिटरी में जो उसकी वैल्यू होती है फाइनल गुड्स एंड सर्विसेज की, वो हमारे क्या होता है नेशनल इनकम में ऐड होता है। क्लियर? एक पर, जो है आपके पर्टिकुलर पीरियड ऑफ टाइम में, ठीक है, आपके अकाउंटिंग ईयर में जिस ईयर वो अकाउंट हो रहा है, ओके, जिसको फाइनेंशियल ईयर भी बोलते हैं, जो कि कब से स्टार्ट होता है आपका एक अप्रैल से लेके चलता है आपका इकतीस मार्च तक, ठीक है, थर्टी फर्स्ट मार्च तक, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं। तो और इसी को हम लोग क्या कहते हैं आपका gdp भी कहते हैं। gdp मतलब gross domestic product. Gross domestic product आपका क्या होता है बेसिकली, अगर हम इसकी बात करें तो यहाँ पर आप जब नेट नेट ऐड करेंगे नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट में क्या आपका depreciation, ठीक है, depreciation को ऐड करेंगे तो ये हमारा आ जाता है gdp। क्लियर? gdp यानी जो गुड्स एंड सर्विसेज आपकी इकॉनमी में प्रोड्यूस हो रही है थ्रू आउट द ईयर, ठीक है, वो हमारा gdp कहलाता है। अगर हम बात करें कि gnp की, तो gnp में क्या होता है, net factor income from abroad, जो आपके बाहरी देश से जो इनकम होती है अगर हम उसको gdp में ऐड कर देते हैं, ठीक है, net factor income from abroad अगर हम ऐड करते हैं तो वो हमारा क्या, क्या हो जाता है, gnp हो जाता है।
ठीक है। तो जो आपका gnp होता है इसमें क्या होता है, नेट फैक्टर इनकम, यानी जो बाहर से आपको इनकम हो रही हो, जैसे आपके वेज है ना, डिविडेंड, प्रॉफिट, क्लियर, जो भी आपके बाहर से आपको बन रहा होगा वो आपके इकॉनमी में ऐड होगा, ठीक है। तो वो हमारा क्या हो जाता है, gnp हो जाता है। अगर हम बात करें net factor income from abroad की, तो इसमें दोनों इनकम आएगा, यानी आपके देश में जो लोग बाहर जाके कमा रहे हैं, जैसे यूके जाके अगर कमा रहे हैं तो वो इनकम आपके देश में ऐड होगी, ठीक है। और आपके देश में अगर कोई अब्रॉड का पर्सन है वो आके आपके देश में कमा रहा है तो उसको भी हम माइनस करते हैं, यानी आपके देश में, आपके देश के लोग जो बाहर जाके इनकम कर रहे हैं, जैसे अगर इसको एग्जांपल लें तो मान लीजिए कि यूके में जाके आपके देश के लोग पचास हज़ार कमा रहे हैं, हाइपोथेटिकल एग्जांपल है, और अगर आपके देश में कोई भी फॉरेन का व्यक्ति आके दस हज़ार कमा रहा है तो ये जो बीच का डिफरेंस हो गया इसके चालीस के, that is आपका net factor income from abroad. अगर हम बात करें आपके market price and factor cost की, पहले बेसिक पॉइंट ये अगर समझ लें तो मार्केट प्राइस वो प्राइस होता है जिसमें कि आप अगर जो आप किसी भी पर्टिकुलर कमोडिटी को ब्रॉट एंड सोल्ड करते हैं, खरीदते हैं और बेचते हैं, तो बेसिकली, अ, ये तो आपका हो गया, आपने ख़रीदा और बेचा, साथ साथ इसमें क्या इंक्लूडेड होता है, आपका इनडायरेक्ट टैक्स इंक्लूडेड होता है, ठीक है। इनडायरेक्ट टैक्स जो है आपका इंक्लूडेड होता है और माइनस आपकी सब्सिडी हो जाती है। अगर हम मार्केट प्राइस की बात करें, यानी एज अ आप यहाँ पर कंज्यूमर देख रहे हो, ठीक है, आप यहाँ पर क्या हो, कंज्यूमर हो, और यहाँ पर जो है आप कोई भी कमोडिटी को बेचते हो या फिर ख़रीदते हो, ठीक है, तो उसमें क्या इंक्लूडेड होगा आपका इनडायरेक्ट टैक्स, क्लियर, और आपकी सब्सिडी क्या हो जाती है, माइनस हो जाती है। तो अगर हम फैक्टर कॉस्ट की बात करें तो फैक्टर कॉस्ट हम किस पे पे करते हैं, आपके फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन पे पे करते हैं, ओके। इसमें क्या होता है, आपका डिडक्ट हो जाता है इनडायरेक्ट टैक्स, इनडायरेक्ट टैक्स आपका माइनस हो जाता है और प्लस सब्सिडी आपकी ऐड हो जाती है, यानी सब्सिडी प्रोवाइड किया जाता है सरकार के द्वारा और इनडायरेक्ट टैक्स जो है माइनस हो जाता है, क्लियर। तो ये जो है हमारा बेसिक कुछ जो है कंसेप्ट था। अगर हम बात करें इस फॉर्मूले की कि net national product at market price क्या हो जाएगा, तो अगर हम बात करें net national product at market price जो हो जाएगा वो आपका gnp. पहली चीज़ तो जो नेट नेशनल प्रोडक्ट है वो किससे आएगा, आपके नेट नेशनल प्रोडक्ट जो है आपके gnp से, ग्रॉस नेशनल प्रोडक्ट से ही फाइंड करेंगे हम, ठीक है। अगर हम ग्रॉस एट नेट का फॉर्मूला अगर समझे, एक मिनट इसको समझ लीजिए, फिर नेक्स्ट पॉइंट पे हम आते हैं। अगर हम, अगर हमको नेट निकालना है, नेट किसी चीज़ का, या फिर आप कोई भी मतलब यहाँ पर नेट नेशनल प्रोडक्ट निकाल रहे हो या फिर नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट निकाल रहे हो, तो आप क्या करोगे, ग्रॉस में से depreciation, यानी जो आपका बियर एंड टीयर ऑफ जो, कैपिटल होता है आफ्टर, सम टाइम, तो depreciation को क्या करते हो, माइनस कर देते हो, तो आपका नेट निकल जाता है। अगर हम ग्रॉस की बात करेंगे तो ग्रॉस कैसे निकलेगा, नेट प्लस depreciation, ठीक है।
depreciation, ये चीज़ हम ऐड कर देते हैं। तो बेसिक कंसेप्ट है कि नेट निकालने के लिए gross minus depreciation and net निकालने के लिए आपका जो है ग्रॉस निकालने के लिए नेट प्लस depreciation. तो यहाँ पर बेसिकली हमने ये बेसिक फार्मूला देखा। अब अगर हम बात करेंगे नेट नेशनल प्रोडक्ट की, नेट नेशनल प्रोडक्ट कैसे फाइंड होता है, तो G N P minus depreciation, clear. अब इसको पहला फॉर्मूला है क्या, मार्केट प्राइस पे हमें फाइंड करना है। तो हम यहाँ पर भी क्या करेंगे, मार्केट प्राइस में से क्या करेंगे, मतलब आपका G N P at market price रहेगा माइनस depreciation, क्लियर। तो ये हमारा क्या आ जाएगा, एन एन पी एट आपका मार्केट प्राइस। अगर हम बात करें N N P at factor cost क्या हो जाएगा, तो याद रखिएगा यहाँ पर G N P at factor cost minus क्या, depreciation, क्लियर। यानी ये आपके पूरी बात करेंगे कि हमारे इकॉनमी में जितने भी फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन में, यानी आपका वेज, रेंट, ठीक है, वेज, रेंट, प्रॉफिट, डिविडेंड, जो भी चीज़ें हैं उसमें से हम जो depreciation को माइनस करते हैं हमारी इकॉनमी में जो है और साथ साथ अब्रॉड से आई है उसमें से depreciation को माइनस कर देते हैं तो ये N P at factor cost बन जाता है, ठीक है। तो ये दो बेसिक फार्मूले यहाँ पर है। अगर हम इन दोनों और फार्मूले की डिस्कशन कर लेते हैं, ठीक है, ये भी आपका क्लियर हो जाएगा यहाँ से। तो अगर हम एन डी पी आपका बात करें, N D P at market price, तो ये आपका क्या होता है, होता है, हो जाता है gdp at market price minus depreciation, clear. ये gdp at market price minus depreciation हमारा क्या आ जाता है, एनडीपी आ जाता है। याद रखिएगा कि जब हम नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट को फाइंड करते हैं तो हम gdp में से याद रखिएगा कि माइनस करते हैं किसको, depreciation को। और ये भी मार्केट प्राइस होगा तो इधर भी आपका मार्केट प्राइस होगा, यानी मार्केट प्राइस में से ही हम depreciation को माइनस करेंगे, क्लियर। अगर हम बात करें इस वाले फॉर्मूले को देखें तो, तो आपका NDP at factor cost है ये, तो इधर क्या हो जाएगा आपका gdp at factor cost minus depreciation, ठीक है। तो आपको शायद से ये सारे फॉर्मूलाज क्लियर होंगे क्योंकि हो सकता है यहाँ पर आपके एग्जाम में एक क्वेश्चन आए। नेक्स्ट हमारा national income is called as, national income को क्या कहेंगे यहाँ पर, तो यहाँ पर आपका GNP at factor cost आपका आंसर होगा, क्लियर। अभी मैंने बताया था कि NNP at factor cost को भी हम जो है नेशनल इनकम कहते हैं, और अगर आपका GNP at factor cost भी दिया है तो भी हम उसको नेशनल इनकम कह सकते हैं, ठीक है। GNP at factor cost की बात करें तो क्या होगा आपका, GNP at factor cost अगर हम निकालेंगे तो यहाँ पर GNP at market price minus indirect taxes plus सब्सिडी, ठीक है। हमने भी जस्ट बात किया था कि जब फैक्टर कॉस्ट निकालते हैं तो फैक्टर कॉस्ट में क्या होता है, आपका मार्केट प्राइस तो रहेगा ही, उसमें से हम क्या करेंगे, इनडायरेक्ट टैक्स को निकाल देंगे, क्योंकि मार्केट प्राइस में हमारा क्या होता था, इनडायरेक्ट टैक्स इंक्लूडेड होता था, और हम क्या ऐड कर देंगे, सब सब्सिडी जब हम ऐड कर देंगे तो ये हमारा फैक्टर कॉस्ट बन जाएगा। तो यहाँ पर GNP at factor cost निकालने के लिए हमें जी एन, अ, जो है, अ, आपका GNP at market price minus indirect taxes plus subsidy करना होगा। क्लियर। तो ये हमारा क्या है, नेशनल इनकम आपका फाइंड हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर आपका ए जो है यहाँ पर हो जाएगा। Which of the following is not included while estimating national income through income method. अगर हम इनकम मेथड की बात करेंगे, इनकम मेथड आपका हम तीन तरीके होते हैं नेशनल इनकम को मेजर करने के, बेसिकली कौन कौन सा, इनकम, एक्सपेंडिचर और आपका वैल्यू एडेड मेथड, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें कि इनकम मेथड में अगर हम एस्टिमेट कर रहे हैं नेशनल इनकम को, तो कौन सी चीज़ यहाँ पर कौन सा जो ऑप्शन है वो इंक्लूड नहीं होगा। तो रेंट तो इंक्लूड होता है, आपकी मिक्स्ड इनकम इंक्लूड होती है, अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट भी इंक्लूड होता है, पर पेंशन कभी भी इंक्लूड नहीं होता है आपके, जब आप इनकम मेथड से नेशनल इनकम को मेजर करते हो। अगर हम बात करें इनकम मेथड की, तो इनकम मेथड में यानी जितना आपके यहाँ पर इनकम हुआ, सपोज़ कि आपने प्रॉफिट अर्न किया, ठीक है, प्रॉफिट हुआ, रेंट आया, रेंट एंड रॉयल्टी, ठीक है, ये भी आपके इसमें आता है। क्लियर। अगर आपका मिक्स्ड इनकम है, ठीक है, मिक्स्ड इनकम, ठीक, प्रॉफिट मैंने ऑलरेडी बता दिया, ओके। तो ये जो बेसिकली रेंट हो गया, प्रॉफिट हो गया, इंटरेस्ट हो गया, ठीक है, तो these are included in national income, but pension is not included in national income, ठीक है, ये आपके नेशनल इनकम में इंक्लूड नहीं होता है। क्लियर। तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन है national income is generated from. अगर हम बात करें कि नेशनल इनकम कैसे जनरेट होता है, तो क्या ये मनी मेकिंग एक्टिविटी है, क्या ये जो है एनी लेबोरियस एक्टिविटीज़ से होता है, या फिर प्रॉफिट मेकिंग एक्टिविटी से होता है, यानी या फिर आपके एवरी प्रोडक्टिविटी, ठीक है, क्या किसी भी प्रोडक्टिव एक्टिविटी से आपका जो है नेशनल इनकम जनरेट होता है। तो याद रखिएगा कि यहाँ पर अगर हम लेबोरियस एक्टिविटी की बात करें, अगर लेबर काम करता है तो उसको हम लोग क्या देते हैं, आपका वेज देते हैं, तो वेज हमारे नेशनल इनकम में ऐड होता है। क्लियर। तो यहाँ पर आपके वेज से हो जाएगा, ठीक है, यहाँ पर तो ऑप्शन नंबर बी करेक्ट होगा। नेक्स्ट हमारा है the income of the India working abroad a part are a part of, ठीक है, the income of Indians working abroad are a part of, किसका पार्ट है ये, तो ये आपके नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट का पार्ट है, ठीक है। The income of Indians working abroad, यानी जो बाहर काम कर रहे हैं हमारे इंडिया में, इंडिया के लोग, तो उसको हम लोग क्या कहेंगे, आपका नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट कहेंगे। क्लियर, या आप, आपका ऑप्शन नंबर सी करेक्ट हो जाएगा। क्योंकि अगर हम नेट डोमेस्टिक प्रोडक्ट की बात करें तो net national product plus net factor income from abroad, net factor income from abroad भी आपका यहाँ पर आ जाता है। क्लियर, ओके, तो यहाँ पर जो है आपका ऑप्शन नंबर सी क्लियर हो जाएगा। ठीक है, national income is India estimated by किसके द्वारा एस्टिमेट किया जाता है आपके राष्ट्रीय आय को भारत में? तो याद रखिएगा कि अब ये सिर्फ सी एस ओ के द्वारा नहीं किया जाता है, C S O plus N S S O ये दोनों के द्वारा जो है आपके नेशनल इनकम को एस्टिमेट किया जाता है, सी एस ओ और एन एस एस ओ। अब ये दोनों मिल के क्या बन चुके हैं, एन एस ओ। ठीक है, इसके द्वारा जो है आपका एस्टिमेट किया जाता है। नेक्स्ट हमारा है which of the following method are use to calculate the national income in India. कौन सा आपका मेथड है जो जिससे कि हमारे नेशनल इनकम यानी राष्ट्रीय आय को मापा जाता है? तो यहाँ पर प्रोडक्टिव मेथड यानी प्रोडक्ट मेथड को अब कहीं कहीं बुक में आपके वैल्यू एडेड मेथड भी दिया है। ठीक है, value added method, okay, expenditure method होता है और आपका इनकम मेथड है। These are the three methods by which we can calculate the national income in India. ये याद रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट हमारा है which of the following method is not use to determine national income at a country. कौन सा आपका मेथड नहीं यूज़ होता है अगर हम बात करें नेशनल इनकम की, तो यहाँ पर इन्वेस्टमेंट मेथड कोई मेथड नहीं होता है। ठीक है, आपकी अगर बात करें नेशनल इनकम को मेज़र करने की। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर जो है डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा है national income accounting entails calculation contribution at every stage of manufacturing. This, this method is, uh, known as. Method को हम अगर क्या कहेंगे, हर, अगर हर स्टेज पे जो है यहाँ पर कैलकुलेट करता है तो इसको हम लोग क्या कहेंगे, प्रोडक्ट मेथड कहेंगे। इसी को वैल्यू एडेड भी कहते हैं, यानी हर वैल्यू को ये कंसीडर क्या कर रहा है यहाँ पर, then entails the calculation of contribution in every stage. ठीक है, एवरी स्टेज को काउंट करता है आपका value added method. Option number जो है ए आपका करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा है national income at constant price divided from the total population of the country. इसको हम क्या कहेंगे, तो इजी है, ये हमारा क्या होगा, रियल पर कैपिटा इनकम। यानी अगर हम बात करें कि कांस्टेंट प्राइस पे ले रहा है, national income at constant price पे ले रहा है जिससे वो टोटल पॉपुलेशन से डिवाइड करता है, तो ये हमारा क्या हो जाता है, real per capita income. Option number B correct होगा। पर कैपिटा इनकम पर क्या होती है डिफरेंस है, there is difference between per capita income and आपके, अम, रियल इनकम में। तो रियल इनकम में हमने देखा कि कांस्टेंट प्राइस पे था आपका। अगर हम पर कैपिटा इनकम की बात करेंगे तो पर कैपिटा इनकम में net national product divided by nnp किससे डिवाइड कर देंगे? टोटल पॉपुलेशन से। क्लियर, टोटल पॉपुलेशन से डिवाइड कर देंगे तो दैट इज़ आपका per capita income. Option number A यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। On the basis of which of the following indicator the lifestyle standard of the person can be identified. किससे हमें जो है lifestyle and standard of the person जो है पता चलता है? तो ये हमारा जो है पर कैपिटा इनकम से हमें पता चलता है। ऑप्शन नंबर सी करेक्ट है। ठीक है, नेक्स्ट हमारा है, यहाँ पर अगर हम बात करें पर कैपिटा इनकम की तो आपको पता है ना, national income divided by total population. ठीक है, टोटल पॉपुलेशन। अगर हम बात करें नेशनल इनकम की, यहाँ पर nnp at factor cost divided by total population, ये आपका हो जाएगा। क्लियर, तो यहाँ पर इस तरीके से ये कह रहा है, ऑप्शन नंबर यहाँ पर सी होगा। Who among the following Indian freedom fighter made attempt to estimate per capita income of the India? किसने जो है आपका, कौन से ऐसे फ्रीडम फाइटर थे जिन्होंने फर्स्ट टाइम जो है इंडियन, अ, जो है, अ, नेशनल इनकम को एस्टिमेट किया था? तो आपके दादा भाई नौरोजी ने किया था 1867 टू 68 में इन्होंने फर्स्ट टाइम अटेम्प्ट किया था। पर अगर बात करें वी के आर वी राव की, ठीक है, वी के आर वी राव की बात करें तो फर्स्ट, फर्स्ट टाइम साइंटिफिकली इन्होंने जो है अटेम्प्ट किया था, आ, नेशनल इनकम को मतलब मेजर करने का, पर वो भी काफ़ी सफिशिएंट नहीं कहा जाता है। But after independence first time the estimation of the national income was done by आपके जो है महलनोबिस थे। ठीक है, महलनोबिस के द्वारा ये किया गया था। ठीक है, कब किया गया? 1948 टू 49 में इनको जो है बोला गया था और इस, इनका रिपोर्ट आया था 1954 में। क्लियर, तो फर्स्ट टाइम अटेम्प्ट जो किया गया था वो आपके दादा भाई नौरोजी के द्वारा किया गया था। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा per capita income of India was, uh, 20 rupees in 67-68। This assertion first time was given by किसके द्वारा ये दिया गया था, ये असर्शन किसके द्वारा किया गया था? तो दादा भाई नौरोजी के द्वारा किया गया था। ऑप्शन नंबर डी करेक्ट हो जाएगा। Which one of the following equals to the person disposable income. अब डिस्पोजेबल इनकम क्या होता है भाई? डिस्पोजेबल इनकम यानी जिसमें से हम अभी भी टैक्स को डिडक्ट नहीं कर रहे हैं। ठीक है, अगर हम टैक्स को डिडक्ट कर देते हैं, अगर हमारे पर्सनल इनकम में से, ठीक है, जब हम टैक्स को डिडक्ट कर देते हैं तो वो हमारा हो जाता है डिस्पोजेबल इनकम। ठीक है, यानी हम अपने टैक्स में से क्या काट दे रहे हैं, याद रखिएगा कि अपने पर्सनल इनकम में से टैक्स को डिडक्ट करना ही हमारा क्या होता है, आपका डिस्पोजेबल इनकम। तो personal income minus direct taxes paid by the household, miscellaneous fees and fines and etcetera, that is called as disposable income, याद रखिएगा। और पर्सनल इनकम कुछ भी हो सकता है, आपका वेज भी हो सकता है, रेंट भी हो सकता है, ठीक है, या फिर आप डिविडेंड कमा रहे होगे, है ना, अनडिस्ट्रीब्यूटेड प्रॉफिट होगा। क्लियर, तो these are the personal income. Okay, next हमारा the transfer income is an, यहाँ पर आपका ट्रांसफ़र इनकम क्या होगा, तो income which is not produce by production process, यानी वो मतलब आपका इनकम जो कि प्रोडक्शन प्रोसेस से नहीं आया, यानी आपको कोई गिफ्ट दे देता है, ठीक है, तो ये हमारा क्या हो जाता है, ट्रांसफ़र इनकम हो जाता है। अगर आपको बाहर से कोई गिफ्ट दे दे रहा है तो दैट इज़ ट्रांसफ़र इनकम, जिसको कि आपने प्रोडक्शन प्रोसेस से उस मनी को नहीं बनाया, तो यहाँ पर वो कहलाता है ट्रांसफ़र जो है आपका इनकम, इनकम वो इनकम जो कि आपका प्रोडक्शन प्रोसेस से आपको नहीं मिला। यानी किसी ने आपको गिफ्ट दे दिया, आपको घर आते जाते आप किसी नाना नानी दादा दादी के घर पे गए तो उन्होंने आपको सौ दो सौ दे दिया, that is transfer income, not a आपका अर्न इनकम, यानी आपने उसे अर्न नहीं किया, उसको आपको आपको किसी ने दे दिया है। क्लियर। नेक्स्ट हमारा है the value of final goods and services produced by the normal residents of the country and their property, whether the operating with in domestic territory of the country और outside in the in a year is termed as. तो अगर हम बात करें इसकी तो ये हमारा क्या कहलाएगा, ग्रॉस नेशनल जो है इनकम। इसमें बेसिकली क्या हो रहा है कि डोमेस्टिक टेरिटरी को तो ले रहा है पर आउटसाइड जो है कंट्री के भी इनकम को ले रहा है, यानी net factor income from abroad को भी ऐड कर रहा है। Net factor income from abroad क्या होता है, जो हमारे इंडिया की इनकम बाहर से आई है, ठीक है, Indian income from outside and minus जो है Indian income earn by the abroad, मतलब आपका फॉरेन पर्सन, ठीक है, वो बाहर के किसी पर्सन ने अर्न किया, दैट इज़ कॉल्ड एज, अगर उसको माइनस हम कर देंगे तो net factor income from abroad हो जाएगा। नेक्स्ट हमारा है आपका, इसका आंसर वही होगा क्योंकि फॉरेन भी है यहाँ पर इंक्लूडेड है, तो यहाँ पर जीएन आपका ग्रॉस नेशनल इनकम। नेक्स्ट हमारा the Indian the national income of the country for a given period is equals to, किसके बराबर आपका होता है अगर हम बात करें तो यहाँ पर याद रखिएगा कि जो मनी वैल्यू होती है all final final goods and services produce in the economy in a particular year, that is called as आपका नेशनल इनकम। तो ये आपका डी हो जाएगा यहाँ पर, all money value of final goods and services produce, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, हम लोग बीस क्वेश्चन तो कवर करेंगे इसको। First report of national income committee कब आई थी, तो अभी जस्ट मैंने अभी थोड़ी देर में आपको बताया था कि फर्स्ट रिपोर्ट जो है यहाँ पर आपको देखने के लिए मिली थी, आ, ये कोड है आगे हमें देखना है, ठीक है। तो फर्स्ट जो रिपोर्ट आई थी वो 1954 में आई थी, किसके द्वारा, दादा भाई नौरोजी के द्वारा किया गया था, और इनका जो कमेटी बना था वो आपका 1948 टू 49 में बना था। साइंटिफिक मेथड की बात करें तो किसने साइंटिफिकली मेथड से जो है हमारा नेशनल इनकम मेजर किया था, तो वो आपके थे वी के आर वी राव। कब दिया था रिपोर्ट, तो इसके बारे में आप लोग डिटेल में जान लीजिए कि फर्स्ट जो है आपका अगर ऑफिशियल नेशनल इनकम जो एस्टिमेट किया था वो P C Mahalanobis, professor P C Mahalanobis ने किया था। कब, 1948 टू 49 में। क्लियर, इन्होंने 48 टू 49 में किया था। अब बात करें कि ठीक है 48 टू 49 में कर लिया, रिपोर्ट कब दिया था, 1954 में। क्लियर, यहाँ पर 1954 में इन्होंने अपना रिपोर्ट दिया था फर्स्ट टाइम। क्लियर, अगर हम साइंटिफिक मेथड की बात करें that that was done by V K R V Rao, ठीक है, वी के आर वी राव के द्वारा जो है किया गया था। किस ईयर में किया गया था, 1931 टू थर्टी टू में, ठीक है, nineteen thirty one to thirty two में किया गया था, क्लियर। और यहाँ पर अगर हम बात करें तो दादा भाई नेहरू जी के द्वारा जो किया गया था वो आपका एस्टिमेशन कब था, nineteen sixty eight to sixty, sixty seven to sixty eight कहा जाता है। तो बेसिकली इसका तो ये मैच कर जाएगा। यहाँ पर जो है आई थिंक जो रिपोर्ट है वो पब्लिश होनी चाहिए थी 1954 में, तब जाके यहाँ पर इससे मैच ही करता। 48 टू 49 में तो यहाँ पर फर्स्ट टाइम जो है गवर्नमेंट ने एस्टिमेशन के लिए दिया था। और अगर हम बात करें तो साइंटिफिक रिपोर्ट की, तो ये सारे जो डेट्स है थोड़े से यहाँ पर मैच नहीं कर रहे हैं, क्लियर। यहाँ पर थोड़े से डेट्स जो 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 है वो मैच नहीं कर रहे हैं। तो याद रखिए कि फर्स्ट टाइम जो है इसका एस्टिमेशन नेशनल जो इनकम का वो किया गया एस्टिमेशन 1948 टू 49 में आ, सरकार के द्वारा, गवर्नमेंट के द्वारा। यानी गवर्नमेंट कब फॉर्म होती है, जब आपकी सॉवरेनिटी होती है। याद रखिएगा क्वेश्चन थोड़ा टेक्निकल, अगर पॉलिटिकल साइंस आप समझते हो, कोई भी स्टेट कब कंप्लीट होता है, जब उसके पास अपनी सरकार होती है और एक पर्टिकुलर टेरिटरी फिक्स्ड हो जाती है, ठीक है, और पॉपुलेशन होता है, ठीक है, चार पैरामीटर्स होते हैं। तो आफ्टर इंडिपेंडेंस ही तो ये हमने अचीव किया था, उसके पहले हमारे पास कोई स्पेसिफिक हमारी बाउंड्री नहीं थी, ना हमारे पास कोई सॉवरेन स्टेट था, ठीक है। तो 1948 टू 49 में क्या हुआ कि फर्स्ट टाइम जो है नेशनल इनकम के एस्टिमेशन की बात की गई थी। पर दादा भाई नेहरू जी की बात करें कि इन्होंने कब एस्टिमेशन कर, करना स्टार्ट किया था, तो sixty, eighteen sixty seven to sixty, sixty eight में किया था। साइंटिफिक मेथड देने वाले थे वो नाइनटीन जो है थर्टी वन टू थर्टी टू में किया। और अगर बात करें इसकी रिपोर्ट की कि फर्स्ट नेशनल इनकम का रिपोर्ट कब हुआ था, 1954 में। तो आप लोग इसको प्लीज़ राइट कर लीजिएगा क्योंकि ऑप्शन सही से मैच नहीं कर रहा है। नेक्स्ट हमारा है which of the following factor are accounted in calculation of gross domestic product of the country in expenditure method. तो एक्सपेंडिचर मेथड में आपका क्या क्या चीज़ आ जाता है, यहाँ पर आपका प्राइवेट तो कंजप्शन आएगा क्योंकि आपको पता है एक्सपेंडिचर मेथड का C plus I plus G plus net export है ना, यहाँ पर नेट एक्सपोर्ट यानी एक्सपोर्ट माइनस इम्पोर्ट, क्लियर। तो ये जो है तुम्हारा कंजप्शन हो जाएगा, इन्वेस्टमेंट आ जाएगा, नेट एक्सपेंडिचर ऑन जो है एक्सपोर्ट माइनस इम्पोर्ट ये भी आ जाती है, यानी सारी चीज़ें इसमें इंक्लूडेड हो जाएंगी। ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट हो जाएगा। तो ये जो है आपका कौन सा मेथड है, एक्सपेंडिचर मेथड है, क्लियर। तो यहाँ पर जो है आपके कुछ इंपॉर्टेंट ट्वेंटी क्वेश्चन है, कोई भी क्वेश्चन में डाउट होगा तो हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। और मैंने यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट जो है क्वेश्चन को कवर करने की कोशिश की है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। इस टॉपिक से आपके एग्जाम में एक से दो प्रश्न आ सकते हैं, इस वजह से आप जो है इसको थॉरली पढ़ लीजिएगा, क्लियर। और जुड़े रहिएगा चैनल पे, सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन प्रेस करना नहीं भूलिएगा। धन्यवाद।